हेलो जी, वेलकम है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। खूबसूरत दिन की मैं शुरुआत कर रही हूँ और वाकई में ना दिन बहुत ही खूबसूरत है क्योंकि चार दिन बाद जो दिवाली है। घर की क्लीनिंग मेरी कंप्लीट हो गई है, किचन भी मैंने साफ़ कर लिया है और किचन में ना कुछ डब्बे खाली हो गए थे तो उसको मैं धो दी हूँ और जिसमें थोड़ी थोड़ी मसाले थी उसको भी मैंने ना खाली करके धो दिया है। और वैसे तो ना कभी मैं किचन में ना डब्बे में कोई सामान भरती हूँ तो मैं ऐसे नहीं भरती हूँ, पहले डब्बे को धो देती हूँ तभी मैं सामान भरती हूँ। घर का हर एक कोने कोने दिवाली जब आता है तभी साफ़ हो पाता है, न दिवाली आती ना इतनी घर की साफ़ सफाई होती। साल में एक बार दिवाली के बहाने ही घर की इतनी सफाई हो पाती है। अगर रोज़ मैं करने लगो ना फिर तो पूरे दिन कुछ और करने का समय ही नहीं मिलेगा। और चार से पाँच दिन घर का साफ़ सफाई करते इतनी थकान हो जाती है ना, ऐसा लगता है अब बस कुछ और करो ही ना। घर को इतने अच्छे से साफ़ किए हैं ना, लेकिन कुछ दिन में ही धूल मिट्टी फिर से होने वाली है क्योंकि हमारे घर के अगल बगल हर जगह है ना अभी घर बन रहे हैं। तो काम कंप्लीट करने के बाद इतने ज़्यादा मैं थक गई थी ना, अब नींद सी आ रही थी तो मैं जाके कुछ देर जो है कंबल ओढ़ के आराम करने लगी थी। सोने से पहले भी सारा घर का काम कंप्लीट करके तब जाके आराम करने मिलता है। आराम करके उठो उसके बाद भी ना काम पड़ा ही रहता है। कपड़े सारे सूख गए थे, अब बैठ के मैं तय लगा लेती हूँ। जब इतना सारा काम दिखता है ना फिर भूख भी नहीं लगती है बिल्कुल, तो खाना खाने का भी ना ध्यान नहीं रहता है। तो मेरी बेटी ना यहाँ पे चाइनीज़ स्टाइल का मैगी बना के लाई है, गार्लिक मैगी, और मेरे को दिए खाने के लिए, लेकिन बहुत यम्मी बना है। ये सच कहा गया है कि एक बेटी ही माँ की तकलीफ़ समझती है, सही कहा ना। तो देखिए अभी भी काम पड़ा ही है और अभी ना मैं यहाँ पे दुपट्टा ढूंढ रही हूँ। किचन में जो मैं पर्दा लगाई हूँ ना उसको मैं हटा के दूसरा लगाने वाली हूँ, लेकिन नए कपड़ा खरीद के ना मेरे को पैसा वेस्ट करने का मन नहीं है। मेरे पास बहुत सारे दुपट्टे पड़े हैं, शिफॉन के दुपट्टे मैं बिल्कुल भी नहीं ओढ़ती, मुझे पसंद नहीं आता। मैं हमेशा कॉटन का दुपट्टा ही ओढ़ती हूँ। तो इसमें से ना मुझे एक दुपट्टा दिखा, वो भी कॉटन का ही था, नया दुपट्टा है लेकिन काफ़ी लंबा है ना, तो उसी को मैं यहाँ पे पर्दा लगाऊंगी किचन में। घर में कुछ ना कुछ काम निकल ही रहा है। और देखिए यहाँ पे मैंने ना एक आटा का पैकेट ना अलमारी में ही रखा है, चूहे के वजह से। एक चूहा रह गया है, उसके डर से मैंने आटा को जो है अलमारी में रखा है। तो हमारी यहाँ हालत ख़राब हुई है घर साफ करके। और यहाँ पे देखिए अभी आप लोग को दिखा रही हूँ, देखिए देखिए यहाँ पे टेडी बियर को चश्मा पहना के, और यहाँ देखिए साहब जी को गाना सुनिए। ये क्या है अर्नब ये सब हैं? अर्नब क्या है ये सब?
भी सफाई कर रही थी, सब सामान फैला रखी हूँ। चलिए जी, घर की क्लीनिंग तो ख़त्म हो गई और शुगर का ज़माना चल रहा है तो दिवाली में इस पर कुछ मीठा नहीं बना रहे हैं, हम namkeen बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ मटरिया बना रही हूँ, तो मैंने ना आटा से ही बना रही हूँ, मैंने कोई मैदा का इस्तेमाल नहीं किया है। बहुत अच्छी भी रेसिपी है, आप लोग भी देखिएगा और ट्राई आप लोग कर सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो। तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा ले रखा है, उसमें मैंने मिलाया है नमक, अजवाइन और थोड़ी सी जीरा, और मोयम के लिए मैं थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ और इसको ना अच्छे से सारे तेल को आटे में मसल मसल के अपने हाथों से मिलाएंगे। बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है, झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो तेल को अच्छे से आटे में मिला लिए हैं और देखिए आटा गूंदने का तरीका भी ना बड़ा कमाल है। आटा जब हम गूनेंगे ना तो पूरी आटा को मसल मसल के नहीं गूंदना है, केवल आटा, आटे को ना पानी में हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए डो लग के तैयार हो गया है। इसको ना ही मसलना है और ना ही रेस्ट पे रखना है, तुरंत बनाना शुरू करना है। तो चक्कू से ऐसे कट कर लेंगे चारों कोना स्टार बना के। देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ ऐसे काटना है। एक लोई लेना है और लोई को भी ना नहीं मसलना है, केवल हल्के हाथ से लोई बना लेना है और उसको बेलना है। तो ऐसे ही ना मैं चार पूड़ियाँ बेल लूँगी, बड़ी बड़ी पूड़ी बोलिए रोटी बोलिए, पतले पतले बेलना है। और अब हम साटा बना के तैयार करेंगे। तो मैंने दो चम्मच यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है, यहाँ पे मैंने अरारोट डाला है, आप चाहे तो कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें तेल डालना है और इन तीनों को ना मिक्स करना है। तो साटा बन के तैयार हो गया है। एक रोटी लेंगे, उसके ऊपर ना साटा लगाएंगे, अच्छे से लगाएंगे ताकि दूसरी रोटी जो है ना इस पर चिपक जाए। तो देखिए मैं कैसे लगा रही हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा। रोटी थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी बेली गई है, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसको हम ना भी कट करके निकालेंगे। तो दूसरी रोटी मैंने चिपकाई है, <laughs> वैसे एक रोटी बड़ी एक छोटी हो गई है। तो इसके ऊपर ना हम तीसरी रोटी लगा दिए, चौथी रोटी भी लगा लिए हैं। और साटा लगा के ना इसको यहाँ एक फोल्ड करेंगे और फिर से साटा लगाएंगे और हम दूसरी फोल्ड करेंगे। तो ऐसे ही दूसरे साइड से भी हम फोल्ड कर लेंगे। फिर इसको ना हमें बेलना होगा, ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, ना ही मोटा रहे ना ही पतला रहे, मीडियम साइज़ में हमें बेलना होगा। तो मैं चकले पे नहीं बेल रही हूँ, उसको स्लेब पे ही बेल रही हूँ। और जो टेढ़ी मेढ़ी साइड है ना उसको कट करके निकाल लूँगी, ताकि इसका जब हम कट करेंगे ना इसका शेप सही आए। तो पतले पतले जो हम नमक पारे काटते हैं ना वैसे काटेंगे। नमक पारे हम टेढ़ा में काटते हैं, लेकिन इसको ना हम स्क्वायर शेप में काटेंगे। तो सारे एक बराबर मैंने काट लिया है। तेल रख दिया है गरम होने के लिए और गरम तेल में इसको हम फ्राई करेंगे। तो जैसे हम फ्राई करेंगे ना, जो चार लेयर की परत है ना वो सारी जो है अलग दिखने लगेगी।
मटरियाँ फ्राई हो गई है। अभी एक मटरी ना आपके सामने मैं तोड़ के दिखाऊंगी, बड़ा ही कुरकुरा बना हुआ है और एक एक लेयर जो है ना खुल गई है। तो अभी गर्म है, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब मैं आप लोगों को मैं दिखाऊंगी। सारा मटरी मैं इस तरह से फ्राई कर लूँगी। तो चलिए एक दिखाई देती हूँ आप सबको। देखिए मेरा हाथ जल गया, बहुत ज़्यादा गर्म है। ये सब चीज़ें ना हम मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने मैदा का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने आटे से बनाया है। और बहुत देर तक अगर पैर मोड़ के बैठे हो ना तो घुटने में दर्द होने लगती है मेरी, तो मैंने पैर को फैला लिया है और खूब आराम से बैठ के बेल लेती हूँ। ये सब हम दिवाली के लिए नहीं बना रहे हैं, बस ऐसे चाय के संग खाने के लिए बना रहे हैं। और दिवाली में मैं कोई मीठा नहीं बनाती, मेरे हस्बैंड का बहुत सारी मिठाई मिलते हैं तो हम सब मीठा नहीं बनाते। और अभी शुगर का ज़माना चल रहा है तो मीठे पे थोड़ा आप लोग कम ध्यान दीजिए। दिवाली इस साल का आखिरी फेस्टिवल है, उसके बाद आएगा छठ पूजा, तो आप लोग फेस्टिवल एंजॉय कीजिए। वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ। होप आप लोग को मेरी छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई ब्लॉग के साथ। एंड हैप्पी दिवाली।